स्वर्ण भस्म, इस औषधि की आयुर्वेद में कितनी अधिक महत्ता है, आप इस बात का अंदाज़ा इस चीज़ से लगा सकते हैं कि जब कष्ट साध्य या फिर असाध्य रोगों में अन्य औषधियाँ काम करना बंद कर देती हैं, तब स्वर्ण भस्म का उचित अनुपान के साथ प्रयोग करने पर उन रोगों में भी राहत प्राप्त की जा सकती है। यूँ तो मैं इस विषय में एक विस्तृत वीडियो पहले भी बना चुका हूँ, परंतु स्वर्ण भस्म का लाभ और प्रभाव क्षेत्र इतना अधिक विस्तृत है कि मुझे लगा कि इस विषय पर और अधिक जानकारी मुझे आपके लिए लेकर आनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं मुख्य रूप से यह बताऊंगा कि किन-किन रोगों में व परिस्थितियों में किन अनुपानों के साथ स्वर्ण भस्म का प्रयोग कर रोग विशेष से मुक्ति प्राप्त की जा सकती है। एक खास बात और, व्यायाम और जिम करने वाले युवा व खिलाड़ियों के लिए कुछ विशेष जानकारियाँ इस वीडियो में रहने वाली है, तो वीडियो बड़े ध्यान से देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। स्वर्ण भस्म मधुर तिक्त कसाय रसों से युक्त लघु स्निग्ध स्नेह शीत गुणों से युक्त होती है। इसका विपाक मधुर होता है, त्रिदोषों को शांत करने वाली, परंतु मुख्यतः पित्त प्रकृति वालों को अधिक लाभ प्रदान करने वाली है। यह रस रक्त आदि सप्त धातुओं को पुष्ट करने वाली, वाजीकारक, वीर्यवर्धक, कांतिकारक, आयुष्कर, मेध्य, विषनाशक रसायन है। स्वर्ण भस्म प्राकृतिक तौर पर हृदय, नेत्र व मस्तिष्क को ताकत देने वाली, इम्यूनिटी पावर अर्थात रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाली, त्वचा की चमक बढ़ाने वाली, शरीर के रक्त संचरण व रक्त को शुद्ध करने वाली और पुरुषों व स्त्रियों की विभिन्न समस्याओं को दूर करने वाली बड़ी ही प्रभावशाली औषधि है। और आज के आधुनिक वैज्ञानिक भी समय-समय पर स्वर्ण भस्म पर होने वाले अनुसंधानों में साबित करते आ रहे हैं कि स्वर्ण भस्म से बहुत सी ऐसी बीमारियों का इलाज संभव है जिन्हें एलोपैथिक में असाध्य माना जा चुका है। चलिए, यह अलग बात है, हम इसके ऊपर अधिक चर्चा नहीं करेंगे। हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पर और आपको बतलाते हैं कि किन-किन अनुपानों के साथ स्वर्ण भस्म क्या-क्या लाभ प्रदान करने की अपने अंदर क्षमता रखती है। यदि कोई स्वर्ण भस्म का प्रयोग अपनी बाह्य सुंदरता को बढ़ाने के लिए करना चाहता है तो उसे मुलेठी और खांड को बराबर मात्रा में मिलाकर उसके साथ स्वर्ण भस्म और केसर प्रयोग करना चाहिए। मुलेठी और खांड 100-100 ग्राम की मात्रा में रहेंगे, वहीं स्वर्ण भस्म और केसर क्रमशः 1 और 3 ग्राम की मात्रा में रहेंगे। और यदि बुद्धि और मेधा वृद्धि की इच्छा हेतु आप स्वर्ण भस्म का प्रयोग करना चाहते हैं तो बच मुलेठी की 100-100 ग्राम की मात्रा के साथ आधा ग्राम स्वर्ण भस्म और तीन ग्राम मोती पिष्टी मिलाकर प्रयोग करने पर बहुत ही उत्तम लाभ प्राप्त होता है। यह योग मस्तिष्क को बल देने के साथ साथ वाणी को भी सुंदर व मधुर बनाता है। अत्यधिक पित्त वृद्धि होने पर जब आंतरिक दाह होने लगती है, कितना भी पानी पीने पर पीला पेशाब आता है, हाथ पैरों में जलन व अनैच्छिक स्राव जैसी समस्याएं उत्पन्न होने लग जाती हैं, तब स्वर्ण भस्म और दोगुनी मात्रा में मोती पिष्टी मिलाकर आंवले के मुरब्बे के साथ प्रयोग किया जाए तो पहली खुराक से ही लाभ मिलना प्रारंभ हो जाता है। वहीं कब्ज जैसी समस्याओं में यदि साधन संपन्न मनुष्य त्रिफला चूर्ण के साथ स्वर्ण भस्म मिलाकर प्रयोग करे तो जो लाभ प्राप्त होगा वो अवश्य ही सराहनीय रहेगा। वहीं विभिन्न प्रकार के स्त्री रोगों में शिलाजीत व स्वर्ण भस्म का प्रयोग दसमूल क्वाथ अथवा अशोकारिष्ट के साथ करवाया जाए तो अत्यंत ही शीघ्र लाभ प्राप्त होता है। यहाँ तक कि लंबे समय तक अंग्रेजी दवाइयों के प्रयोग से जो गर्भाशय शोथ दूर ना हुआ हो, उसमें भी इस नुस्खे के प्रयोग से बहुत ही उत्तम लाभ कुछ ही दिनों में प्राप्त हो जाता है। पुराने से पुराने जोड़ों के दर्द, लकवा व गठिया जैसी अवस्थाओं में स्वर्ण भस्म का प्रयोग यदि एकांगवीर रस और महारासनादि क्वाथ के साथ करवाया जाए तो पहली ही कुछ खुराकों में लाभ प्राप्त होना प्रारंभ हो जाता है। जिन लोगों को छाती, गले से संबंधित परेशानियां बनी रहती है, साथ ही साथ धूल मिट्टी की एलर्जी, बार बार खांसी जुकाम जैसी समस्याएं बनी रहती हैं, वह यदि स्वर्ण भस्म का प्रयोग च्यवनप्राश और सिद्ध मकर ध्वज के साथ करेंगे तो कुछ ही दिनों में सभी समस्याओं से मुक्ति प्राप्त कर बलिष्ठ शरीर की प्राप्ति कर सकते हैं। साथ ही साथ इन औषधियों के प्रयोग से उम्र के बढ़ते प्रभाव को भी बहुत हद तक रोका जा सकता है। वहीं नपुंसकता और पुरुषों के शारीरिक कमजोरी जैसी अवस्थाओं में यदि अन्य वृष्य व नपुंसकता नाशक औषधियों के साथ यदि स्वर्ण भस्म का प्रयोग किया जाए तो औषधियों के प्रभाव को यह कई गुना तक बढ़ा देती हैं और जो लाभ प्राप्त होता है वो किसी चमत्कार से कम नहीं है। इन सब के अलावा विभिन्न प्रकार के हृदय रोग, रक्त संचरण से जुड़ी समस्याएं, धमनियों व शिराओं में रक्त संचरण अच्छे प्रकार से ना हो पाना, ऐसी अवस्थाओं में अर्जुनारिष्ट के साथ स्वर्ण भस्म का प्रयोग लाभ तो प्रदान करता ही है और वो भी बिना किसी दुष्प्रभाव की चिंता के, जो कि एलोपैथिक दवाइयों में कभी भी संभव नहीं है। इसके अलावा मैंने आपको वीडियो के प्रारंभ में कहा था कि व्यायाम करने वाले या फिर जिम जाने वाले युवाओं के लिए, खिलाड़ियों के लिए मेरे पास कुछ खास है। दरअसल मैं खिलाड़ियों व व्यायाम करने वाले युवाओं के लिए कुछ खास नुस्खे बनाता हूं, जिसमें स्वर्ण भस्म के साथ साथ अन्य ऐसी औषधियों का प्रयोग किया जाता है जिससे न केवल उनके स्टेमिना में वृद्धि होती है बल्कि उनके बल व मानसिक एकाग्रता में अद्वितीय वृद्धि वो पहली खुराक से अनुभव करते हैं। वैसे श्वास का चिंतामणि, योगेंद्र रस व अश्वगंधा और कोच बीज चूर्ण के साथ स्वर्ण भस्म का प्रयोग किया जाए तो बहुत हद तक आपके खेल, स्टेमिना, मानसिक एकाग्रता और बल में वृद्धि अवश्य ही आपको अनुभव होगी। इसके अलावा स्वर्ण भस्म के और भी कई अद्वितीय लाभ हैं जिन्हें संपूर्ण रूप से इसी वीडियो में बता पाना संभव नहीं है। यदि आप सभी की इच्छा रहेगी तो अवश्य ही भविष्य में आपके लिए और अधिक विस्तृत रूप से मैं आपके लिए जानकारी लेकर आऊँगा, परंतु अभी आप इस वीडियो को शेयर कीजिए और यदि अब भी आपके मन में किसी प्रकार की शंका है तो नीचे कमेंट्स के माध्यम से आप अपनी शंका मुझ तक पहुंचाइए, मैं उसका जवाब देने का प्रयास अवश्य करूंगा। अभी आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।